आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि play store पे जो आपका पुराना account था उसको वापस कैसे ला सकते हैं। आज की वीडियो में यही बताने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी play store का जो पुराना account था उसको वापस लाना चाहते हैं तो कैसे ला सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। देख सकते हैं आपके सामने play store को ओपन करके रखा हुआ है। अब आपको सिंपल से क्या करना, अपने लोगों पे क्लिक करना। जैसे आप लोगों पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे इस पे क्लिक करना है एरो पे, और ऑप्शन एक आपको यहाँ पे दिखाई देगा ऐड अनदर account का, आपको इस पे क्लिक करना। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको गूगल पे क्लिक करना है। जैसे आप गूगल पे क्लिक करेंगे चेकिंग इन्फो होगा और आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक लगा देना होगा। चलिए मैंने यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक लगा दिया। अब आपको पुराना account पाने के लिए अब आपको क्या करना, बहुत ही इजी वे है, बहुत ही आसान तरीका है। आपको सिंपल से यहाँ पे फॉरगेट ईमेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे आप फॉरगेट ईमेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, find your email address, enter your phone number और रिकवरी ईमेल। तो आपको इंटर your phone number या रिकवरी ईमेल जो आपने डाली थी वो आपको यहाँ पे डाल देना हो। चलिए मैंने इंटर your phone number डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम और अपना लास्ट नेम डालना होगा। चलिए यहाँ पे मैंने अपना फर्स्ट नेम डाल दिया, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मैंने अपना लास्ट नेम डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना लास्ट नेम डाल दिया, ध्यान दीजिएगा राजेश मौर्य। उसके बाद मैंने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया। जैसे मैंने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, गेट ए वेरिफिकेशन कोड, इस मोबाइल नंबर पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। देख सकते हैं ये मोबाइल नंबर है, ये मोबाइल नंबर आपके पास ऑन होना चाहिए ताकि इसमें एक वेरिफिकेशन कोड आ सके। चलिए ये मेरे में ऑन है। Then मैं सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, verify your phone automatically view text message, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने तीन ईमेल आ चुकी है, राजेश मौर्य, राजेश मौर्य, राजेश मौर्य, देख सकते हैं राजेश मौर्य। मुझे ये मेल आईडी, पुरानी वाली ये मेल आईडी लेनी है। मैं इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं अब आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना होगा, जो भी आपका पासवर्ड होगा। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है then आपको क्या करना, फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, चलिए यहाँ पे एक नया पासवर्ड बना लेते हैं। नया पासवर्ड बनाने के बाद सेव पासवर्ड पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे पासवर्ड मैंने बना लिया। Then आपको क्या करना, I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे आप I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं गूगल सर्विस, और आपका यहाँ पे जो पुराना account है वो वापस आ चुका। चलिए यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे इस पर मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इस पर क्लिक किया, आप देख सकते हैं राजेश मौर्य, मैंने इस पर क्लिक किया। जो मेरा पुराना अकाउंट था ये वापस आ चुका। दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप भी अपने पुराने अकाउंट को वापस ला सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all YouTube family.